राज्य पद लेना है सूर्यवंशी, तो क्या करना है? सूर्यवंशी का राज्य पद, चंद्रवंशी का राज्य पद नहीं। तो सूर्यवंशी का राज्य पद लेने के लिए उच्च पद हो गया ना, उच्च पद मतलब ही सूर्यवंशी। तो उसके लिए अपना सर्वस्व, एक समर्पण एटीट्यूड होना ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब समर्पण एटीट्यूड होगा तो ही आ, मेरापन मिटेगा, नहीं तो मेरे मेरे में बुद्धि फंसती जाती है। तो इसलिए बाबा कहते हैं कि समर्पण एटीट्यूड। लाइट चालू करो। तो चलो बाबा के शब्दों में सुनते हैं सूर्यवंशी राज्य पद बारह छः। तो जिसको भी हम सबको एम है ना, मीठे बच्चे, सूर्यवंशी राज्य पद लेने के लिए अपना सब कुछ बाप पर स्वाहा करो। सूर्यवंशी राज्य पद अर्थात एयर कंडीशन के टिकट, एयर कंडीशन के टिकट है सूर्यवंशी राज्य पद। अच्छा प्रश्न, इस दुनिया में तुम बच्चों से अधिक खुशनसीब कोई भी नहीं, कैसे? हमसे ज्यादा खुशनसीब कोई नहीं है, भाग्यशाली कोई नहीं है, कैसे? लग रहा है हम सब बहुत भाग्यशाली हैं।
हाँ जी लग रहा है। हाँ जी लग रहा है।
No sound.
No sound दीदी।
एक तो भगवान मिला है, क्योंकि तुम बच्चों को भगवान मिला है, एक तो ये बात है। दूसरा, मिलने के बाद भी वर्षा मिल रहा है, उसकी प्रॉपर्टी। अब देखो भाग्य की लिस्ट निकालो, वर्षा भी क्या, स्वर्ग। अच्छा, फिर उसके बाद ढाई हजार साल रिंचक मात्र भी दुख नहीं, ये गारंटेड है।
तो ये तीसरा सुख। और फिर पूरे कल्प में पूज्य पद का भाग्य, पूजा पूजा करते जाएंगे तुम्हारा। और फिर लास्ट में खुद मिल गया। तो पूरे कल्प में, इसलिए बाबा कहते तुम बच्चों के सम्मुख बेहद का बाप है, उनसे तुम्हें बेहद का वर्षा मिलता है। बेहद हो गया ना फिर तो ये वर्षा। तुम इस समय बेहद बाप, टीचर और सदगुरु के बनकर उससे बेहद की प्राप्ति करते हो। दुनिया वाले तो उसे जानते भी नहीं, तो तुम्हारे जैसा खुश नसीब हो कैसे सकते हैं। अच्छा, गीत है, बड़ा खुश नसीब है, बड़ा
जिसे तू जिसे तू नसीब है, बड़ा खुश नसीब है, जिसे तू नसीब है, उसे और चाहिए क्या जिसके तू करीब है, उसे और चाहिए क्या जिसके तू करीब है। सदके जाएं बाबा तेरी नजर के, तीर चलाए जी भर भर के, सदके जाएं बाबा तेरी नजर के, तीर चलाए जी भर भर के, जी उठे हम, जी उठे हम तुझ पे मर के, जी उठे हम तुझ पे मर के, हाले दिल ना पूछिए, हाले दिल ना पूछिए, हाले दिल अजीब है, हाले दिल ना पूछिए, हाले दिल अजीब है, उसे और चाहिए क्या जिसके तू करीब है, उसे और चाहिए क्या जिसके तू करीब है। हम तो कहाँ थे, हम तो, हम तो कहाँ थे तेरे काबिल, हम तो कहाँ थे तेरे काबिल, तेरा करम है तूने दिया दिल, तेरा करम है तूने दिया दिल, खुद ही चल के आ गई मंजिल, खुद ही चल के आ गई मंजिल, वो तो बादशाह है, वो तो बादशाह है, भले ही गरीब है, उसे और चाहिए क्या जिसके तू करीब है, जिसके तू करीब है।
हम्म
ये तो बड़ा अप्रोप्रिएट है दीदी।
अप्रोप्रिएट है ना, तो अब ये स्थिति आती जाएगी तो अप्रोप्रिएट लगता है। तो ये सारे गीत हमारे लिए बने थे।
बाबा ने भी कमाल कमाल के चुन चुन के गीत बजाए हैं जी, मान गए।
हाँ। ये ये इतना पॉपुलर भी नहीं है, लेकिन ज्ञान के लिए बहुत अप्लाई करता है। तो बाबा कहते तुम बच्चों ब्राह्म ओम शांति। ब्राह्मण कुल भूषण बच्चे जानते कि अभी हम ब्राह्मण संप्रदाय के हैं, फिर दैवी संप्रदाय बनेंगे। बच्चों को बाप बैठ समझाते हैं, जबकि बेहद का बाप सम्मुख है और उससे बेहद का वर्षा मिल रहा है। बाकी और क्या चाहिए? भक्ति मार्ग कब से चलता है ये कोई को पता नहीं। बेहद का बाप, बेहद का वर्षा मिल रहा है, मतलब भगवान मिला और सारे सेवन सुख, सुख मतलब सेवन वर्च्यूज, स्नेह, शक्ति, पवित्रता, आनंद, सुख, खुशी, प्रत्यक्ष फल कितना सारा मिलता है? नहीं मिलता है। तो बाबा कहते बाकी और फिर क्या चाहिए? लोग क्या कहते भाई शांति क्या करना इतना सब कुछ, अगर शां, शांति नहीं है तो मुझे शांति चाहिए। तो फाइनली क्या चाहिए? फाइनल हर चीज का ना वो एक्सरसाइज हम लोग कराते हैं ना कॉर्पोरेट्स में, कि सब कुछ करके लोग क्या चाहते हैं कि शांति चाहिए, प्यार चाहिए, सुख चाहिए, जिसका कोई आंसर नहीं। तो भक्ति मार्ग कब से चलता है ये कोई को पता ही नहीं। भक्ति मार्ग वाले भक्त भगवान को अथवा ब्राइड्स ब्राइड ग्रूम को याद करते हैं, परंतु वंडर है उनको जानते ही नहीं। ऐसा कभी देखा? <laughs> अच्छी बात बाबा कह रहे हैं, सजनी साजन को न जाने। ऐसा कभी होता है कि सजनी साजन को नहीं जाने और याद करती है? जानती नहीं है, फिगर भी नहीं पता और याद करते रहे। मतलब मेन है कि क्लैरिटी नहीं है।
सजनी घूंघट में रहेंगी तो कैसे जानेंगे?
हाँ, वो घूंघट में रहते इसलिए नहीं पता है। हाँ, ये भी ठीक है। तो बाबा कहते हैं नहीं तो याद ही कैसे कर सकते, भगवान तो सबका बाप है, बच्चे बाप को याद करते हैं, परंतु पहचान बिगर याद करना सब व्यर्थ हो जाता है। याद तो करते हैं लेकिन अगर पहचान नहीं हो, किसी की भी याद बिना पहचान, ठीक है, जैसे कोई साथ में हो, एक, एक होता है डेजिग्नेशन पता है कि अरे ये है, और एक होता है पूरा सब कुछ पता है, उसकी नेचर, उसका स्वभाव। डेजिग्नेशन पता होना, जानना कहेंगे कि मैं उसको अच्छी तरह से जानती हूँ, कंपनी का वो चेयरमैन है, कंपनी का <coughs> सो सॉरी वो डायरेक्टर है, डेजिग्नेशन पता है। डज it mean कि मुझे मैं सब कुछ जानती हूँ उसका? मुझे पता है उसने इतने इतने प्रोजेक्ट्स किए, इतने कंपनी का हेड है वो, इतने सब्सिडरीज है उसकी, क्या कहेंगे सब कुछ जान गए? अच्छी तरह से जानना मतलब ही, मतलब ही क्या होगा? अच्छी तरह से।
एक्चुअली बिना अच्छे से जाने तो याद कर ही नहीं सकते हैं ना। आज मोदी जी हैं तो he is a prime minister, तो उनकी जो फॉर्मल पॉलिसीज हैं उसी को ही तो हम जानते हैं, तो हम उनको कैसे याद कर सकते हैं?
हम्म, हम्म,
That is not called याद। We are then judging him on the base of his policies only, but we are not
परिचय चाहिए,
hmm, मतलब वो प्रोजेक्ट्स हमको पता है, अच्छी तरह से जानना।
remembering him.
मतलब परिचय पूरा चाहिए।
उसके स्वभाव संस्कार को जानना, क्योंकि वो है वो ना, मतलब अब मुझे पता चला तुम कौन हो। <laughs> कभी कभी होता है ना, बीस बीस साल का संबंध पता होता है, होता है आपस में, फिर बोलता है अब पता चला कि तुम कौन हो। स्वभाव को जानना, तो परिचय बिगर, हाँ बच्चे बाप को याद करते, पहचान बिगर याद करना सब व्यर्थ है। इसलिए याद करने से कोई फायदा नहीं निकलता। याद करते कोई भी उस एम ऑब्जेक्ट को पाते नहीं, भगवान कौन है, उससे क्या मिलेगा, कुछ भी नहीं जानते। इतने सब धर्म क्राइस्ट, बौद्ध आदि प्रिसेप्टर अथवा धर्म स्थापन करने वालों को उनके फॉलोअर्स याद करते हैं, परंतु उनको याद करने से हमको क्या मिलना है कुछ भी पता नहीं है। इससे तो जिस्मानी पढ़ाई अच्छी है, एम ऑब्जेक्ट तो बुद्धि में रहती है जिस्मानी पढ़ाई से। बाप से क्या मिलता है, अच्छा टीचर से क्या मिलता है और गुरु से क्या मिलता है, ये कोई भी नहीं समझ सकते। तुम यहाँ बाप के फिर टीचर के फिर सदगुरु के बनते हैं। सामने दिखा, बाप और टीचर से गुरु ऊंच होता है। अब तुम बच्चों को निश्चय हुआ कि हम बाप के बने हैं। बाबा हमको पांच हजार वर्ष पहले मुआफिक आकर के स्वर्ग का मालिक बनाते हैं अथवा शांति धाम का मालिक बनाते हैं। बाप कहते हैं लाडले बच्चे तुम मुझसे अपना वर्षा लेंगे ना। भगवान कहता है लाडले बच्चे, बच्चे नहीं मेरे लाडले बच्चे, तुम मेरे से वर्ष, वर्षा लेंगे ना। भाई बोलो, पूछ रहे बाबा, कितना प्यार से पूछ रहे, हम्म जवाब ही नहीं दे रहे।
हाँ जी।
तो बाबा सब कहते हैं खुशी नहीं आई, चेहरे पे स्माइल नहीं है, लाडला नहीं, मजा नहीं आया लाडले में, क्या बोले, मीठे मीठे बोले। हम्म, चेहरे पे स्माइल आ जानी चाहिए।
लाडले भी हैं जी, लाडले भी हैं, लाडले भी हैं दीदी।
लाडले है ना, आप लोग तो बहुत लाडले हो, फरिश्ता फैमिली तो बहुत लाडली है। तो बाबा कहते लाडले बच्चे, तो क्या कहते बाबा, सब कहते हाँ बाबा क्यों नहीं लेंगे। अच्छा सुनो, अब ये चंद्रवंशी रामपद पाने में राजी होंगे,
नहीं।
पूछ रहे बाबा।
नहीं।
अब स्माइल थोड़ा किया, नहीं चाहिए, वाह ये तो बात अच्छी।
नहीं।
चंद्रवंशी में रामपद, फर्स्ट राम, फर्स्ट राम, कोई रेडी नहीं है। वंडरफुल, कितनी अच्छी क्लास है गुलाब भाई ये तो। सूर्यवंशी राज्य पद वाली, और क्या चाहिए?
जेके वाले सब सूर्यवंशी वाले ही है।
हाँ ये राइट बात है ना। तुमको क्या चाहिए? बाप सौगात ले आए हैं। ये सब सामने वो आते हैं ना फादर, चार तरह की बैग लेकर आते हैं। ये भी बैग है, ये भी बैग है, ये भी चाहिए, पर्स है चार तरह के। तो बाप सौगात ले आई है। तुम सूर्यवंशी लक्ष्मी को वरेंगे या चंद्रवंशी सीता को? बोलो बोलो भाई शारदा बहन, सूर्यवंशी लक्ष्मी को वरना है या चंद्रवंशी सीता को?
सूर्यवंशी। सूर्यवंशी लक्ष्मी।
अब बाप,
पूजा तो लक्ष्मी की होती है, सीता की तो पूजा वैसे होती ही नहीं है, खाली राम जी के साथ साथ खड़ी रहती है।
हाँ इंडिविजुअल पूजा उसी की होती है। <laughs> तो बाबा कहते हैं, तो सबने क्या कहा, जैसे आपने कहा बच्चे आगे सुन, सुनना है, तुम अपनी शक्ल तो देखो,
शक्ल तो देखो।
श्री नारायण को व श्री लक्ष्मी को वरने लायक हो।
लक्ष्मी।
ये मुरली रूपी दर्पण सामने हमारा mirror, Murli is a mirror. अब सामने शक्ल देखो, हम्म, बिगर लायक बनने के वर कैसे सकते हो? अब बाप बैठ समझाते, रोज रोज बाबा जो पुरुषार्थ कराता है, क्या करा रहा है? हम्म, ये इधर है ना थोड़ा काला है, ये इधर मिटाएगा, फिर इधर काला हो गया, हम्म, इधर संत, असंतुष्टता आ गई, सं, निकालो इधर से, इधर लोभ आ गया थोड़ा सा, बोलने में कड़वास आ गई, ये ये निकालो, ये श्रृंगार कर रहे हैं। अब बाप बैठ समझाती, हूबहू जैसे कल्प पहले समझाया था फिर से समझा रहे हैं। तुम फिर से आकर वर्षा ले रहे हो, तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट ही है बेहद के बाप से बेहद का वर्षा लेने की। वह है सूर्यवंशी राज्यपद, सेकंड ग्रेड है चंद्रवंशी। जैसे air condition first class second class होते हैं ना, तो सतयुग की पूरी राजधानी एयर कंडीशन समझो, सतयुग की पूरी राजधानी क्या है? Air condition, air condition ticket है, ठीक है। ये फरिश्ता फैमिली में तो कोई स्लीपर की टिकट लेता ही नहीं है, वैसे भी नहीं लेता, तो सब कौन सा लेंगे, सब तो गारंटेड है ना। जब यही संगम युग में नहीं लेंगे तो सतयुग में क्यों लेंगे? तो सूर्य सतयुग की पूरी राजधानी एयर कंडीशन समझो, हम्म, अंडरलाइन, एयर कंडीशन से ऊंच तो कुछ होता नहीं है। <laughs> एयर कंडीशन उसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड है, ठीक है, लेकिन एयर कंडीशन से तो ऊपर कोई कंडीशन नहीं। फिर है फर्स्ट क्लास, उन दिनों होते थे ना फर्स्ट क्लास। तो अब आप कहते तुम एयर कंडीशन का सूर्यवंशी राज्य लेंगे व चंद्रवंशी फर्स्ट क्लास का, उससे भी कम तो फिर उससे भी कम तो फिर सेकंड क्लास में नंबरवार वारिस बनो। फिर तुम पीछे पीछे आकर राज्य करेंगे, राज्य पाएँगे। राम पद से भी अगर कम है और उससे भी कम, फिर क्या होगा? सूर्यवंशी इसी राजधानी मतलब क्या? उसमें भी प्रजा नहीं है, राजधानी राजा रॉयल फैमिली, प्रजा नहीं है उसमें भी। नहीं तो थर्ड क्लास प्रजा, फिर उनमें भी टिकट रिजर्व होती है, first class reserve, second class reserve, नंबरवार दर्जे होते हैं ना। अभी उन दिनों के क्लासेस है ट्रेन्स के, मतलब प्रजा में भी तो क्वालिटी होती है। फिर साहूकार प्रजा बन जाएगा, फिर साधारण प्रजा है, तो नहीं तो थर्ड क्लास प्रजा। बाकी सुख तो वहां, हाँ अलग अलग कंपार्टमेंट तो है ना। साहूकार आदमी टिकट लेंगे एयर कंडीशन का, तुम्हारे में भी साहूकार कौन बनते हैं अब बताओ? एयर कंडीशन की टिकट चाहिए ना किसको? एयर कंडीशन टिकट, हाँ है ना, है ना, आप अपनी बात क्या बोलते हैं, उतना है ना कि एक होता है पैसा है, एक होता है कंडीशन ही ऐसी कि अब एयर कंडीशन ही चाहिए, इतनी गर्मी में थोड़ी फर्स्ट क्लास इसमें जाएंगे। अच्छा एयर कंडीशन में ठीक है, हाथ उठाया। अब सुनो आगे, तो एयर तुम्हारे में भी, हाँ तुम्हारे में साहूकार कौन बनते हैं? जो सब कुछ बाप को दे देते हैं। बाबा ये सब कुछ आपका है। भारत में ही महिमा गाई हुई है, सौदागर रत्नागर जादूगर, ये महिमा है बाप की। बाबा मेरा कुछ नहीं, सब कुछ आपका है। ये अंदर से फीलिंग आ जाए, बाबा का घर, बाबा की चेयर, बाबा की, और फिर वो वोकेबलरी में निकलता है। बाबा के ऐसे बच्चे हैं, हम देखते हैं बाबा की कंपनी, बाबा की, बाबा का घर, वही बोलते हैं, फील करते हैं ना। तो बाबा कहते हैं सब कुछ आपका है, भारत में ही गाया हुआ है। कृष्ण ने तो वर्षा लिया, सतयुग में प्रारब्ध पाई, वह भी बाबा का बना। प्रारब्ध कहाँ से तो पाई होगी ना। लक्ष्मी नारायण सतयुग में प्रारब्ध भोगते हैं। अब तुम बच्चे अच्छी रीति जानते हो, जरूर इन्होंने पास्ट में प्रारब्ध बनाई होगी। प्रारब्ध मिली तो इसका मतलब पहले कभी बनाया होता, बनाया होगा।
नेहरू की प्रारब्ध देखो कितनी अच्छी थी, जरूर अच्छे कर्म किए थे। बिगर ताज भारत का बादशाह था, मानते बहुत थे ना नेहरू जी को। भारत की महिमा तो बहुत है, भारत जैसा ऊंच देश और कोई हो नहीं सकता। भारत परमपिता परमात्मा का बर्थ प्लेस है। ये राज कोई के बुद्धि में नहीं बैठता। परमात्मा ही सब कुछ, सबको सुख शांति देते आधा कल्प के लिए। भारत ही नंबर वन तीर्थ स्थान है, परंतु ड्रामा अनुसार एक बाप को भूलने से सृष्टि की हालत देखो कैसे हो गई है। इसलिए शिव बाबा फिर से आते हैं, निमित्त तो कोई बनते हैं ना। अब बाप कहते हैं अशरीरी भव, अपने को आत्मा निश्चय करो। तीन मीनिंग है ना, आत्मा अशरीरी, स्वयं को फील करना मैं आत्मा हूं, और वो समझ के कर्म करना, कर्म योगी, निमित्त भाव, आत, आत्मा, आत्मिक फीलिंग में निमित्त भाव होगा। नहीं तो वो भक्ति में होता है कि भगवान कराता है, वो बहुत ऐसे पक्के भगत होते हैं, भगवान का है भगवान कराता है, लेकिन आत्मिक स्मृति में निमित्त भाव। फिर चलता फिरता फरिश्ता, इकतीस बारह नाइन्टी फाइव की बाबा की मुरली, कर्म योगी में चलता फिरता स्टेज, फरिश्ता स्टेज, चल मैं फरिश्ता चल रहा हूँ बोल रहा हूँ। तीसरा है निराकारी। तो अपने को आत्मनिश्चय करो। चलो डायमंड की स्थिति में एक, एक सेकंड के लिए एकदम डायमंड, पावरफुल चमक, मैं आत्मा निश्चय, आत्मा निश्चय कर रहे हैं। अच्छा, तो अपने को आत्मा निश्चय करो। मैं आत्मा किसकी संतान हूँ ये कोई जानते ही नहीं है, वंडर है ना। हम्म, अब उस आत्मिक स्थिति में कहते भी है ओ गॉड फादर रहम करो, शिव जयंती भी मनाते, परंतु वह कब आए थे कोई को पता ही नहीं। और यह है पांच हजार वर्ष की बात। बाप ही आकर नई दुनिया सतयुग स्थापन करते हैं। सतयुग की आयु लाखों वर्ष कर दी, लाखों वर्ष तो है नहीं, तो घोर अंधियारा है ना। गीता का उपदेश कितने आकर सुनते हैं, परंतु न पढ़ाने वाले न पढ़ने वाले कुछ समझते हैं। बाप कितना सहज कर समझाते हैं। सिर्फ बाप को याद करो, गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान बनो। विष्णु को ही सब सब अलंक, अलंकार दिए हैं, शंख भी दिया है, फूल भी दिया है। वास्तव में देवताओं को थोड़ी दिया जाता है शंख, फूल या वो क्या बोलते बाण, ये देवताओं को क्या जरूरत है?
प्रधानमंत्री अनाउंसमेंट करता है क्या? प्रोपेगेंडा करना है तो उनको करना होता है क्या? उनको तो फूल देना होता है, वो उनके हाथ में थोड़ी कोई फूल दिया बाजू में रखा, शंख उनको थोड़ी बजाना होता है आओ। तो ये सब किसकी निशानी है? ब्राह्मणों की निशानी है।
ब्राह्मणों
कलयुगी मनुष्य आत्मा के पास भी नहीं है, ब्राह्मण की। तो बाबा कहते ये कितनी गुह्य गंभीर बातें हैं।
ब्राह्मणों की है।
वास्तव में देवताओं को थोड़ी दिया जाता है, है तो ब्राह्मणों के अलंकार है, परंतु ब्राह्मणों को कैसे देवे? ये एक्चुअली ब्राह्मण को देना चाहिए। तो आज ब्राह्मण है, कल शूद्र बन पड़ते हैं, ब्रह्मा कुमारी शूद्र कुमार बन जाते हैं। माया देरी नहीं करती। अगर कोई गफलत की, बाप की श्रीमत पर न चला, बुद्धि खराब हुई, माया अच्छी तरह चमाट मार मुंह फेर देती है, अच्छी तरह मारती है। मनुष्य गुस्से में कहते हैं ना, थप्पड़ मार मुंह फेर दूंगा, <laughs> ये तेरा मुंह ही टेढ़ा हो जाएगा, ऐसा थप्पड़ मारूंगा। तो कब माया थप्पड़ मारती है? अगर कोई गफलत की, कल का था अवज्ञा, पहला पहला पॉइंट, अनजान वालबेलेपन, बाप की श्रीमत पर न चला, और आगे का स्टाइल, बुद्धि खराब हुई, तीसरा, फिर माया अच्छी तरह चमाट माफ, वो दिल ही नहीं लगता है। आज क्या पता पूरा कंफ्यूज, मैंने कुछ नहीं किया आज, चौबीस घंटा वेस्ट कर दिया, माया चपा चमाट मार रही है। एक सेकंड में जीवन मुक्ति पाते हैं, माया सेकंड में जीवन मुक्ति एक सेकंड में खत्म कर देती है। कितने अच्छे अच्छे बच्चों को माया पकड़ लेती है, देखती है कहाँ गफलत में है। देखो माया भी पकड़ती कब है, कहाँ गफलत में है तो झट थप्पड़ लगा देती है। स्थिति डाउन है, गफलत है, साधारण स्थिति है, उस समय माया थप्पड़ लगाती है। मतलब थप्पड़ फील होता है, ट्राई तो उस समय योग के समय भी कर रही होती है, उस समय लग जाती है। बाप तो आकर पुरानी दुनिया से मुंह फिराते हैं। लौकिक बाप कोई गरीब होता है, पुरानी झोपड़ी में रहते हैं, फिर भी नया बनाते ना तो बच्चों की बुद्धि में बैठ जाता है, बस अब नया मकान तैयार होगा, हम जाकर बैठेंगे। कितने समय से नए में जाना होता है ना, कितने समय से उसकी तैयारी चल रही होती है।
आजकल हम कोई चीजें करते हैं ना, रखते हैं, हाँ ये नए मकान में जरूरत हो सकती है इसलिए रख रहे हैं, या ठीक है अब क्या करना है, ये थोड़ी इसमें ही थोड़ी रहना है, छोड़ना तो है ही। तो जब पुराने को छोड़ना है, जब बन रहा है तब तो हंड्रेड परसेंट है, लेकिन उसके पहले से भी छोड़ने का भी संकल्प आ जाता है तब से नहीं, वो, वो हमारा मेंटालिटी की वो डायरेक्शन ही वैसे चलती है, भाई ये छोड़ना है, क्या है, इतना क्या ज्यादा खर्चा करे इस पर, होता है ऐसा, छोड़ना है, क्यों इतना खर्चा करे शरीर पर, पुरानी दुनिया पर, छोड़ना है। तो बाबा कहते हैं, तो जब बच्चों की बुद्धि में बैठ जाता है कि अब नया मकान तैयार होगा, हम जाकर बैठेंगे। अब बाप ने तुम्हारे लिए हथेली पर बहिष्ठ अथवा वैकुंठ लाया है। कहते लाडले बच्चे, नहीं देखो कितना बार बार प्यार कर रहे हैं, लाडले बच्चे, सुनाई दे रहा है सबको, अलर्ट है, हम्म, लाड आ रहा है। तो बाबा आत्माओं से बात करते हैं ना, इन आंखों द्वारा तुम बच्चों को देख रहे हैं। बाप समझाते, मैं भी ड्रामा के वश हूँ, ऐसे नहीं ड्रामा के बगैर कुछ कर नहीं सकता हूँ, नहीं, बच्चे बीमार पड़ते हैं। बाबा कहते ऐसे नहीं ड्रामा के बगैर कुछ कर सकता हूँ, नहीं, बच्चे बीमार पड़ते हैं, हम्म, तो बाबा ठीक करेगा? ऐसे नहीं मैं ठीक कर दूंगा, ऑपरेशन करने से छुड़ा दूंगा, नहीं, कर्म भोग तो सबको भोगना ही है। बच्चे तुम्हारे ऊपर तो बहुत बोझा है, क्यों हमारे ऊपर क्यों बोझा ज्यादा है? कर्मों का हिसाब किताब ज्यादा है। बड़ा लॉजिकल पॉइंट है, बोलो कौन बताएगा हमारे ऊपर क्यों बोझा ज्यादा है? शशि बहन, आज सब वीडियो सभी अभी तक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है वीडियो ऑन रखने का, आज क्यों ऐसा है?
हमारे ऊपर बोझा ज्यादा इसलिए कि शुरू से द्वापर के तो हम ही आए ना, तो हमने मैक्सिमम 63 बरत कुकर्म
हम्म
सबसे पहले हम आए हैं दीदी।
दुनिया के अंदर शुरू किए।
हम्म क्योंकि तुम ही सबसे पुराने हो, द्वापर से तुम ही आए हो, तो अकाउंट्स तो तुम्हारा ही ज्यादा होगा ना।
हम्म। पुराने हैं।
तिरसठ जन्मों का अकाउंट है ब्राह्मणों का, और बाकियों का मतलब ब्राह्मण सबसे ज्यादा तो हर ब्राह्मण का तिरसठ जन्मों का अकाउंट है ना, और बाकियों का कितना अकाउंट है?
जितने कम है। और जब वो आते भी है उस समय उनकी अच्छी स्टेज होती है शुरू शुरू में, तो वैसे भी। तो इसलिए बाबा कहते हैं सतो प्रधान से एकदम तमो प्रधान बने हो। अब तुम बच्चों को बाप मिला है तो बाप से वर्षा लेना चाहिए। लेकिन देखो हमारे में फायदा क्या है, बेशक हमारा अकाउंट सबसे ज्यादा है, लेकिन संगम युग में बाबा मिल जाता है, मतलब जब अभी थोड़ा टाइम बाकी है, जहां अभी यहीं हम अकाउंट सेटल कर सकते हैं, तो उससे क्या फायदा होता है? सबसे पहले ज्ञान मिलते ही स्टॉप, गलत कर्म स्टॉप हो जाते हैं। तो स्टॉप लॉस पॉलिसी, जो लॉस हो रहा था स्टॉप लॉस। और दूसरा फिर कमाई करना सिखा देते हैं, दुआएं, खुशी, ये सब कमाई कैसे करनी है वो सिखाया। और तीसरा विक्रम विनाश हो गए, तो वैसे जो भोग के खत्म करना था योग बल द्वारा, लाइट माइट हाउस, बीज रूप, ये इससे वैसे ही खत्म हो रहा है। तो जो थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, संगम युग के बाद जो भी विक्रम होगा वो तो फिर इंसल्टिंग है, मतलब अकाउंट बचा है, तो वो सब आत्मा इंसल्ट कर लेने वाली होगी। हम आत्माओं को उतना कम हो जाएगा जितना हमने किया है। तो फायदा है ना, बेशक पुराने हैं लेकिन फिर भी अभी उसका सेटलमेंट हो जाता है।
हाँ, दीदी वो जो कहते हैं कि कर्म करो या अ, कर्म भोगो या कर्म योग द्वारा कर्म को पूरा करो या भोग द्वारा कर्म को पूरा।
कर्म भोग, हाँ यही है वो। फिर थप्पड़ मारना मतलब बीमारी के रूप में आएगी, ऑपरेशन के रूप में आएगी, लेकिन बेशक आए, वो स, वो दूसरा अकाउंट नहीं पैदा हो, आएगी तो सही, जरूरी नहीं इतना योग बल है सबका, तिरसठ जन्मों का है ना, पर उसमें भी कितने को एक्यूज करते हैं, कितने को दोषी, एक भी कोई बीमार होता है या फाइनेंशियल लॉस होता है तो दूसरे को दोषी ठहराना मतलब दूसरा अकाउंट शुरू करना, ये वाला स्टॉप हो जाता है, स्टॉप लॉस पॉलिसी। तो बाबा कहते हैं मैं ये बातें बाप बिगर कोई समझा न सके। बाप को तुम बच्चे कितने मीठे लगते हो, कहते तुम वही कल्प वाले मेरे बच्चे हैं। तो जो सूर्यवंशी चंद्रवंशी घराने के होंगे वह अवश्य आएंगे। ये जो देवता थे फिर शूद्र बन गए, फिर ब्राह्मण बन दैवी संप्रदाय बनेंगे। ये बातें बाप बिगर कोई समझा न सके। मैं कल्प कल्प तुमको आकर पढ़ाता हूँ। कितनी वंडरफुल बातें हैं। निराकार भगवान उवाच। वैसे देखो कितना आ, हमारे लिए एक्चुअली नया दिन है, मैं रोज सोचती हूँ, क्योंकि सपोज रात को कुछ भी बात हुई, किसी के साथ भी कुछ भी हुआ, सो गए और सुबह उठते ही मुरली में न्यू न्यू पॉइंट्स तो वैसे ही वाइप ऑफ हो जाता है। अगर कुछ स्मृति स्मरण ऐसी है भी रात वाली, नहीं तो अगर मुरली न हो तो क्या होगा, रात वाली बातें सुबह से फिर टेंशन, सुबह से ही स्थिति ऐसी हो जाती है डाउन, थकी हुई स्थिति। मुरली सूर्यवंशी, इसलिए सुबह सुबह मुरली सुनना ये अपने लिए बहुत बड़ा एक आ, क्या बोलेंगे उसको, एक आई ओपनर भी है, स्ट्रेस फ्री लाइफ है, स्ट्रेस फ्री लाइफ की शुरुआत है। क्योंकि नहीं तो एक घंटे भी रात की फीलिंग से कंटिन्यूड रहे सुबह छह बजे के बाद, कितना एक घंटा वेस्ट गया। फिर कहते सुबह सुबह क्या वही बातें याद आती है।
दीदी कह सकते हैं ये बून है।
बून है, वरदान है एक्चुअली। और कुछ नहीं तो चलो हम लोग नहीं बात करते हैं, लेकिन अगर हमारे सामने सपोज युगल से किसी से हो गया और वो सामने बैठी हो, हम भी सामने बैठे हैं, मुरली तो सुन नहीं रहे हैं, फिर वो बातें याद बोलती रहेंगी क्योंकि खाली बैठे हैं या कुछ ऐसी फीलिंग्स में हो जाएगा। इसलिए बाबा कहते हैं कितनी वंडरफुल बातें हैं। भगवान वाच शरीर से वाच करेंगे ना, शरीर अलग हो जाता है तो आत्मा वाच नहीं कर सकती, आत्मा डिटैच हो जाती है। अब आप कहते हैं अशरीरी भव, ऐसे नहीं कि प्राणायाम आदि चढ़ाना है, नहीं, समझना है मैं आत्मा अविनाशी हूँ, मेरी आत्मा में चौरासी जन्मों का पाठ भरा हुआ है। बाप खुद कहते मेरी आत्मा भी जो एक्ट करती वो सब पाठ भरा हुआ है। भक्ति मार्ग में वहां पाठ चलता है, फिर ज्ञान मार्ग में यहाँ आकर ज्ञान देता हूँ। भक्ति मार्ग वालों को ज्ञान का पता ही नहीं है, कोई ने शराब पिया ही नहीं तो टेस्ट का कैसे पता हो।
ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है कि भक्ति वालों का ज्ञान का पता नहीं।
भक्ति वाले वाले हाँ, उनको ज्ञान, क्योंकि अगर नहीं कभी ज्ञान मार्ग में वो पद नहीं मिला होगा त्रेता तक भी, तो फिर उनको टेस्ट ही नहीं आएगा। ज्ञान भी जब लेवे तब पता पड़े, ज्ञान से सदगति होती है, तो जरूर ज्ञान सागर ही सदगति कर सकते हैं। बाप कहते मैं सर्व का सदगति दाता हूँ, सर्वोदय लीडर है ना, कितने किस्म किस्म के हैं। वास्तव में तो सर्व पर दया करने वाला बाप है। बाप से कहते हे भगवान रहम करो, तो सब पर रहम वो करते, बाकी सब हद के रहम करने वाले। बाप तो सारी दुनिया को सतो प्रधान बनाते हैं, उसमें तत्व भी सतो प्रधान बन जाते हैं। ये काम है ही परमात्मा का। तो सर्वोदया का अर्थ कितना बड़ा है, एकदम सब पर दया करने कर लेते हैं। सर्वोदय लीडर होते हैं ना, विनोबा भावे, तो सर्व पर दया करने वाले, उसके, उनके अंदर ये दया की बहुत स्पेशलिटी थी। इसलिए ये जो काउ स्लॉटर वाला जो मूवमेंट चला गाय का, विनोबा भावे ने स्टार्ट किया था, जो आज कई जगह चलते ऐसे स्लॉटर मतलब उसको स्टॉप करने के। तो बाबा कहते हैं तो सर्व पर दया, अब उन्होंने इसलिए कह दिए सर्वोदया, क्योंकि एनिमल्स पर भी दया करते हैं, पर उससे दया हो जाती है, सर्व आ गए एनिमल्स पर दया के, वन एनिमल पर की। तो बाबा कहते हैं सर्व पर दया कौन कर सकता है? एक ही बाप, एक एक पर दया करना, इसी को इसी को कहेंगे ना सर्व पर। बाप तो सारी दुनिया को सतो प्रधान बनाते हैं, उसमें भी तत्व, उसमें तत्व भी सतो प्रधान होते हैं, बन जाते हैं। यह काम देखो सर्व में क्या आ गया? मनुष्य, जानवर, प्रकृति। अच्छा तत्व पर दया करते हैं, चलो वो जानवरों पर दया करेंगे, तत्व पर तो उसमें तत्व भी सतो प्रधान बन जाते। ये काम है ही परमात्मा का। तो सर्वोदया का अर्थ कितना बड़ा है? ये सर्वोदय के जो इतने एसोसिएशंस है ना, उनमें अप्रोच कर सकते, उनको, उनकी सेवा ऐसे कर सकते कि भाई तुम ऐड करो ना, प्रकृति को भी सतो प्रधान बनाओ, क्योंकि तुम सर्वोदय है ना, ऐड करें उनको। एकदम सब पर दया कर लेते। स्वर्ग की स्थापना में कोई भी दुखी नहीं होता। वहां नंबर वन फर्नीचर वैभव आदि मिलते हैं। दुख देने वाले, सुनो चलो स्वर्ग में दुख देने वाले जानवर मक्खी आदि कोई नहीं होते। जो भी जानवर दुख देने वाले हैं, मक्खी, मच्छर, कॉकरोच, एंट्स और क्या है, चूहे, जो दुख देने वाले हैं ना, कोई नहीं कुछ। हम्म जैसे देखो वहां भी बड़े आदमी के घर में कितनी सफाई रहती है, कभी तुम मक्खी नहीं देखेंगे, कोई मच्छर आदि ना घुस सके। स्वर्ग में कोई की ताकत ही नहीं जो आ सके, गंध करने वाली कोई चीज होती ही नहीं, नेचुरल फूलों आदि की खुशबू रहती है। तो कौन से जानवर होंगे? जो देवताओं को सुख दे, वो सब जानवर होंगे। अब देखो ये अपना होमवर्क करो, कौन कौन से जानवर है।
मोर होगा।
हम्म
तोता होगा।
हम्म जो सुख देने वाले हो।
बटरफ्लाई बटरफ्लाई
गाय
तो बाबा कहते हैं नेचुरल फूलों आदि की खुशबू होती है तुमको, और जानवर भी पूरी मर्यादा में, ये थोड़ी कि अंदर आ जाएंगे। मोर ऐसे नहीं कि वहां तो ओआरसी में मोर डाइनिंग टेबल तक आ जाता है बहनों का परिवार में ना, वो वहां नहीं मोर, मोर मतलब अपने बगीचे में रहेगा, मर्यादा पुरुषोत्तम, ये नहीं वहां घुस जाए, ऐसे थोड़ी राजा के महलों में जाएगा, किसी के भी महलों में नहीं जाएगा।
हम्म। कोयल कोयल बैठेगी आमों पर।
हाँ हाँ, महलों में नहीं जाएगी, सब मर्यादा में रहेंगे। बाबा कहते कोई मच्छर आदि घुस न सके, स्वर्ग में कोई की ताकत ही नहीं जो आ सके। तुमको सूक्ष्म वतन में बाबा शुभी रस पिलाते हैं। अब सूक्ष्म वतन में तो कुछ भी नहीं, ये संदेशिया जाती थी तो उनको शुभी रस पिलाते थे। तो उनको पूछा कि शुभी रस होता क्या है, तो वो कहते हैं कि सर्व सब फ्रूट्स का मिक्स्ड जूस, वो शुभी रस होता है। अब सूक्ष्म वतन में कोई फ्रूट्स तो है नहीं, ये भासना आती है। अब सूक्ष्म वतन में तो कुछ है नहीं, ये तो सब साक्षात्कार है। वैकुंठ में कितने अच्छे, मतलब वो जब आती थी ऐसे लगता था जैसे पी के आई है, शुभी रस उसको बोलते हैं। It's like a divine terminology है शुभी रस। तो अच्छे अच्छे फूल बगीचे आदि होते। सूक्ष्म वतन में थोड़ी बगीचा रखा है, वहां साक्षात्कार करते हैं ना अच्छे अच्छे बगीचे का, ये सब साक्षात्कार है। वैकुंठ में कितने अच्छे अच्छे फूल बगीचे आदि होते हैं। यहाँ बैठे तुम साक्षात्कार करते हो। गीत भी बड़ा फर्स्ट क्लास है, तुम जानते हो हमको बाप मिला और क्या चाहिए, बेहद के बाप से बेहद का वर्षा लेते हैं, तो बाप को याद करना चाहिए। बाप की मत मशहूर है, श्रीमत से हम श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ बनेंगे, बाकी है सब की आसुरी मत। इसलिए वह जानते नहीं कि सतयुग में सदैव सुख था, लक्ष्मी नारायण का राज्य था। छोटेपन में वही राधे कृष्ण है, उनके चरित्र आदि कुछ है नहीं। स्वर्ग में तो बच्चे बड़े फर्स्ट क्लास होते हैं। हम्म, बच्चे कैसे होते, चंचलता आदि की तो कोई बात ही नहीं होती है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग।
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को
बच्चों को नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते, गुड मॉर्निंग, thank you बाबा।
शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
धारणा के लिए सार है, जब इस पुरानी दुनिया से मुंह फेर लिया, फिर ऐसी कोई गफलत नहीं करनी है जो माया अपनी तरफ मुंह कर ले। कोई ऐसी गफलत नहीं करनी है जो माया फिर अपनी तरफ मुंह करे। श्रीमत की अवज्ञा नहीं करनी है, बाप से पूरा वर्षा लेना है।
माया के दो रूप है, मोहनी रूप और सोहनी रूप। हमको क्लास में हमेशा कराती है आशा बहन। मोहनी रूप है अटैचमेंट और अट्रैक्शन, सोहनी रूप है इन्फ्लुएंस और इम्प्रेशन। अब सो-, अब इस पर सोचो। तो श्रीमत की अवज्ञा नहीं करनी है, बाप से पूरा वर्षा लेना है। दूसरा है बाप पर अपना सब कुछ स्वाहा कर, पक्का वारिस बन, सतयुगी एयर कंडीशन की टिकट लेनी है। तो सतयुगी एयर कंडीशन की टिकट बाबा ने कहा साहूकार, साहूकारी में आना है, प्रजा की बात नहीं है। बाप पर अपना सब कुछ स्वाहा कर, मैं सिर्फ एक इंस्ट्रूमेंट हूं, चला रही हूँ। एम ऑब्जेक्ट को बुद्धि में रख पुरुषार्थ करना है। वरदान है सेकंड में सर्व कमजोरियों से मुक्ति प्राप्त कर, मर्यादा पुरुषोत्तम बनने वाले सदा स्नेही भव। सेकंड में सर्व कमजोरियों से मुक्ति प्राप्त कर, मर्यादा पुरुषोत्तम बनने वाले सदा स्नेही भव। जैसे स्नेही स्नेह में आकर अपना सब कुछ न्योछावर व अर्पण कर देते हैं, स्नेही को कुछ भी समर्पण करने के लिए सोचना नहीं पड़ता। तो जो भी मर्यादाएं व नियम सुनते हो उन्हें प्रैक्टिकल में लाने अथवा सर्व कमजोरियों से मुक्ति प्राप्त करने की सहज युक्ति है। सदा एक बाप के स्नेही बनो, जिसके स्नेही हो निरंतर उसके संग में रहो तो रूहानियत का रंग लग जाएगा और एक सेकंड में मर्यादा पुरुषोत्तम बन जाएंगे, क्योंकि स्नेही को बाप का सहयोग स्वतः मिल जाएगा। तो देखो मुरली में भी बाबा ने कहा सब कुछ स्वाहा करो, और इसमें भी कहा स्नेही मतलब जो सब कुछ न्योछावर कर अर्पण कर देते। तो उनके लिए एक के संग में रहो, उसके संग में रहो तो रूहानियत का रंग हो। तो जिसका अपना कुछ नहीं, बाबा उसका है। जिसका मेरा बहुत कुछ है फिर बाबा पीछे है। और फिर उसके लिए दूसरा है मर्यादा एवं नियम। मर्यादा भी स्नेह की, स्नेह का एग्जिबिट, एग्जीबिशन है।
रूहानी स्नेह का। वहां तो स्नेह में होते हैं ना, मर्यादा तोड़ देते हैं बच्चे, कुछ मर्यादा सुनते नहीं है, कहते हैं ना, क्या बोलते हैं, बिगड़ गया है लाड़ प्यार में। लेकिन ये रूहानी स्नेह मतलब फुल मर्यादा पुरुष। अच्छा, स्लोगन है तो आज का स्वमान होगा, मैं डायमंड सदा स्नेही हूँ। निश्चय का फाउंडेशन मजबूत है तो संपूर्णता तक पहुंचना निश्चित है। निश्चय का फाउंडेशन मजबूत है तो संपन्न संपूर्णता तक पहुंचना निश्चित है। आज निश्चय बुद्धि वाला है ना, कुछ भी हो जाए निश्चय कम नहीं करो। निश्चय विश्वास ये दोनों एकदम पक्के रहे। अच्छा, मातेश्वरी जी के बहुत अच्छे महावाक्य है। बहुत मनुष्य पूछते हैं, ये देवलोक और मनुष्यलोक और भूत प्रेतों की दुनिया के ऊपर है। ये जो अशुद्ध जीवात्मा जिनको घोस्ट कहा जाता है, वो ये सच है या कल्पना है? एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है, अथवा वहम है। उस पर आज स्पष्ट समझाया जाता है कि मनुष्य आत्मा जब विक्रम करती है तो उनको अनेक प्रकार से सजाएं भोगनी अवश्य पड़ती है, और भोगनी भी मनुष्य जन्म में है, न कि जानवर, पंछी और पशु योनि में। मनुष्य मनुष्य ही बनता है। मनुष्य आत्मा अलग है और जानवरों की आत्मा अलग है। मनुष्य कोई जानवर पशु वो योनि में नहीं जाता। मनुष्य कभी जानवर नहीं बनता और न जानवर, अब देखो दूसरा क्लैरिटी, न जानवर कभी मनुष्य नहीं बन, बन सकता। जब मनुष्य वो नहीं बन सकता तो वो भी तो नहीं बन सकते। न इसका डिग्रेड होता है न उसका अपग्रेड होता है। मतलब योनि के डिफरेंस नहीं होगी, चेंज नहीं होगा। उन्हों की दुनिया अपनी है, ये मनुष्य आत्माओं की दुनिया अपनी है। अब फिर वो कहते क्या है, उनकी तो फिर दुख योनि है, जानवर योनि भोग योनि है। दुख सुख भोगने की महसूसता मनुष्य में जास्ती है न कि जानवरों में। फीलिंग किसमें है? मनुष्यों में है ना, जानवरों में नहीं। जब हम शुद्ध शुद्ध कर्म करने से सुख भी मनुष्य तन में, मम्मा ने बहुत अच्छा लॉजिकल पॉइंट सुना है। जब हम शुद्ध कर्म करने से सुख भी मनुष्य तन में रहता है तो फिर मनुष्य तन में पाते तो दुख भी जरूर मनुष्य तन में मिलेगा। अच्छे कर्म करो तो मनुष्य को सुख मिलते हैं, तो फिर दुख जानवर की योनि में क्यों जाना है भोगने के लिए?
और सबसे रियलाइजेशन वाला फीलिंग वाली योनि कौन सी है? जानवर की योनि। और पनिशमेंट वही देना अच्छा लगता है जहाँ उस आत्मा को पता चले। हम क्या कहते हैं, उसको पता चलना चाहिए कि ये तुमने किया है ना, उसको ये मिल रहा है। तो ये पता चलने का ये बेनिफिट या सक्सेस भी तभी होगा जब मनुष्य तन में। और ये ज्ञान, और ये ज्ञान सुनने की बुद्धि भी मनुष्य तन में ही रहती है, न कि जानवरों में। तो इस सृष्टि खेल में मुख्य पार्ट मनुष्य का है। ये जानवर पंछी आदि तो जैसे सृष्टि ड्रामा की शोभा है, सारे कल्प के अंदर सतयुग आदि से कलयुग के अंत तक मनुष्य आत्माओं के चौरासी जन्म है। बाकी ये चौरासी लाख तो जानवर पंछी आदि की वैरायटी हो सकती। अब ये सब राज परमात्मा बिगर कोई समझा नहीं सकता। आत्माओं का निवास स्थान है ब्रह्म तत्व अथवा निराकारी दुनिया। बाकी इन जानवरों की आत्माएं ब्रह्म तत्व में नहीं जा सकती, वह इस आकाश तत्व के अंदर ही पाठ बजाती है। उन्हों का भी मर्ज इमर्ज का और सतो रजो तमो में आने का पाठ होता है। इसलिए हमें अब ये सब इसका मतलब इन शॉर्ट बता दिया। इसलिए हमें प्रकृति के बहुत विस्तार में न जाकर पहले अपनी आत्मा का कल्याण करें। कई पूछते पूछते ना, फिर ये जानवर कहाँ जाएंगे विनाश में, वो भी परमधाम जाएंगे। उनका मह, ब्रह्म महतत्व में पार्ट नहीं, बहुत क्लियरली बता दिया। अब आते हैं मनुष्य आत्मा पर, तो जो आत्मा अशुद्ध कर्म करने से विक्रम बनाती है वो, वो अपने अशुद्ध संस्कार अनुसार जन्म मरण के चक्कर में आए, आदि मध्य अंत अर्थात मरने के सपने समय अपने किए हुए विकर्मों का साक्षात्कार पाए, सूक्ष्म में सजा भुगती है। इस थोड़े समय में अनेक जन्मों का दुख महसूस होता है, फिर शरीर छोड़ जाकर गर्भ जेल में दुख पाती है और फिर संस्कार अनुसार ऐसे माता पिता के पास जन्म ले, वहां भी अपने जीवन में सुख दुख भोगती, इसको कहा जाता है आदि मध्य अंत। अच्छा, ओम शांति। थोड़ा सा बचा है वो हम कल कर लेंगे। धन्यवाद।